केट केम टुटोरियल में आपका स्वागत है आज हम देखेंगे कॉडिनेट सिस्टम किसी भी 3D पार्ट में कैसे इंसर्ट करते हैं नॉर्मली हमारा कॉडिनेट जो है वो ओरिजिन पॉइंट से शुरू होता है हम जो भी ड्रॉइंग बनाते हैं वो ओरिजिन पॉइंट से बनती है आज हम एक ड्रॉइंग बनाएंगे ओरिजिन पॉइंट से फिर हम अपना ओरिजिन पॉइंट या कॉडिनेट सिस्टम चेंज करेंगे तो वो किस तरह करते हैं आज देखते हैं तो इसके लिए पहले हम एक पार्ट ड्रॉ करते हैं टॉप प्लेइन, स्केच स्केच में जाएए एक रेक्टेंगल सेलेक कीजिए और ओरिजीन पॉइंट से एक पार्ट बनाएए ओके अब इसे एक डाइमेंशन दे दीजिए 200 बाइ 200 अब इसे एक्स्टूड कीजिए 10 mm, ओके अब यही इस सेंटर पॉइंट इसका ओरिजीन पॉइंट है और इसका में कॉडिनेट से पॉइंट है अब हम इस सेंटर पॉइंट को इस कॉडिनेट पॉइंट को चेंज करना चाते हैं कहीं और शिफ्ट करना चाते हैं तो reference geometry में menu down कीजिए select कीजिए coordinate system अब यहां देखें यहां पूछ रहा है origin अब हमें origin define करना है पहले हमारा origin यह था अब हम origin समझ यह define करते हैं अब हमारा origin यह है अब यह पूछ रहा है x और y direction define करो हमने ax direction ले ली अब यह y direction ले यह हमने y direction ले लेकिन यहां देखें y direction जो वो opposite में है हमें reverse करना होगा तो इसे reverse y direction अब हमारे z axis select करने की ज़रूद नहीं है वो अपनी जगे पर है तो select कीजिए ok तो यह देखें हमारा new coordinate system या new origin point define हो गया अब यह हमारा origin point है ना के center वाला पहले हमारा origin point center में था अब हमने origin point change किया है अब हमारा origin point यह है उमीद करते हैं वीडियो पसंद आया होगा धन्यवाद